हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे, खुश होंगे, स्वस्थ होंगे। तो आज की जो रीडिंग है हम करने वाले हैं, देखेंगे हम आज के अपनी इस रीडिंग में कि आपके जो पार्टनर हैं वो आपके लिए किससे और क्या बातें कर रहे हैं, ठीक है। यानी कि शाम का टॉपिक, अभी का टॉपिक यही है कि आपके पार्टनर किससे और क्या बातें कर रहे हैं आपके बारे में। ध्यान रखिएगा कि ये रीडिंग एक जनरल रीडिंग है, कलेक्टिव रीडिंग है, इस बात का पूरा ख्याल रखना है आपको। और रीडिंग जिनके साथ भी रेजोनेट करती है, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। चलिए करते हैं हम रीडिंग को स्टार्ट। गाइड करें एंजल्स, यूनिवर्स एंड सिस्टर्स, गाइड करें। ओके, गाइड करें एंजल्स। ओके, ठीक है, चलिए देखते हैं कार्ड्स। और जो लोग मुझसे पर्सनल टारो कार्ड रीडिंग या कुंडली रीडिंग लेना चाहते हैं या कोई ब्रेसलेट या ट्री लेना चाहते हैं, पिरामिड लेना चाहते हैं, तो आप लोग उसके लिए भी कांटेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। aaj subah मैंने लेपिडोलाइट ब्रेसलेट के बारे में बताया था और I hope आप सबने वो वीडियो देखा होगा। गाइड करें एंजल्स। देखते हैं कार्ड्स, निकालते हैं क्या है कार्ड्स की एनर्जी। ओके, ठीक है। ओके, कार्ड्स और निकालते हैं किससे और क्या बातें कर रहे थे आपके पार्टनर। लास्ट कार्ड निकाल रही हूँ, बॉटम ऑफ द डेक देखते हैं। वाओ, एम्प्रेस की एनर्जी है, एम्प्रेस की एनर्जी, वाओ। सो गाइज, एक इंफॉर्मेशन और मैं आप लोगों को देना चाहूँगी कि अगर आप लोगों ने मेरा जो है दूसरा चैनल यानी कि रूही के ब्लॉग्स अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उस चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, क्योंकि उस चैनल पे भी आपको बहुत कुछ देखने को मिलेगा, ठीक है। सॉरी, हाँ, उस चैनल पे भी आपको बहुत कुछ मिलेगा और बहुत सारी कुछ चीज़ें जो है ना आपको देखने को और बहुत सारी कुछ चीज़ें जो हैं आपको जानने को उस चैनल पे भी मिलेगा, ठीक है। जैसे कि मैं रेसिपी अभी कर रही हूँ, ठीक, तो आपको उस पर हमेशा कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ ऐसी रेसिपी देखने को मिलेगी जो कि बहुत ही आसान होगा, ठीक है। बहुत ही आसान तरीके से वो रेसिपी बनाई गई होगी, ऐसी रेसिपी जो है रहेगी, ठीक है। तो ज़रूर आप उस चैनल को विज़िट कीजिए, कम्युनिटी बॉक्स में मैंने पोस्ट डाला हुआ है, आप उस चैनल को विज़िट कीजिए एक बार, एक बार ज़रूर कीजिए, मेरी रिक्वेस्ट है आपसे। <laughs> चलिए कार्ड्स ने देखते हैं। पेज ऑफ पेंटिकल्स की एनर्जी है, king of pentacles, Taurus, Virgo, Capricorn strong है अभी फ़िलहाल।
Six of Pentacles again, Taurus, Virgo, Capricorn, Seven of Cups, Cancer, Scorpio, Pisces, Ten of Cups, Three of Pentacles, Four of Wands, Aries, Leo, Sagittarius. Wow, the Lovers. तेरी अदाओं पे मरता हूँ, लव तुझे लव मैं करता हूँ। जेमिनाई, लिब्रा, एक्वेरियस एंड है मेरे पास फोर ऑफ पेंटिकल्स। पेंटिकल्स की एनर्जी ज़्यादा आई है। मुझे लगता है कि आप दोनों एक दूसरे के साथ वर्किंग हैं और दोनों एक दूसरे को बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं, बहुत ज़्यादा। आपके पार्टनर आपसे बातें कर, आपके बारे में बातें करते हुए दिखाई दे रहे हैं ये पर्सन अपने दोस्तों से कि आप काफ़ी ज़्यादा अपने पार्टनर को पसंद करते हो और आप अपने पार्टनर से बहुत प्यार करते हो। आपका प्यार ट्रू है, आपका प्यार जेन्युइन है, आपका प्यार फेक नहीं है, आप फेक पर्सन नहीं हो, आप बहुत ही लॉयल किस्म के इंसान हो। आपके अंदर लॉयल्टी कूट कूट के भरी पड़ी है। आप इतने ज़्यादा लॉयल हो कि आप अपने आप को भी भुला दोगे, ऐसे पर्सन हो आप। आप बहुत ज़्यादा कुछ चीज़ों के ऊपर फोकस करते हो, आप अपनी लाइफ के ऊपर फोकस करते हो, आप अपनी लाइफ में हमेशा सबको आगे बढ़ाने में फोकस करते हो। आपका ऐसा मुझे दिख रहा है कि आप बहुत प्यारे, बहुत ही प्यारे इंसान हो और मैं देख पा रही हूँ कि आपके पार्टनर बातें कर रहे हैं कि आप खुश मिजाज किस्म के इंसान हो, आप खुश रहने वाले पर्सन हो और आपकी खुशी दूसरों को खुश रखने में होती है। आपके पार्टनर बातें कर रहे हैं कि आप बहुत ज़्यादा इनसे कनेक्ट इसलिए भी हो क्योंकि आप दोनों का जो कनेक्शन है वो सोलमेट कनेक्शन है। आपके पार्टनर क्लियरली बोलते हुए दिखाई दे रहे हैं कि प्यार तो मैं करता हूँ, उससे प्यार करता हूँ मैं, ठीक है, और मैं उसके लिए जो फील करता हूँ वो मैं किसी और के लिए फ़ील नहीं करता हूँ। मेरे दिल में जो भी फीलिंग्स हैं, मेरे दिल में जो भी इमोशंस हैं, सिर्फ़ और सिर्फ उसके लिए हैं। मेरे दिल में प्यार, मेरे दिल में इमोशंस काफ़ी हैं उसके लिए और वो कभी भी मेरे दिल में उसके लिए वो प्यार, वो इमोशंस कभी कम नहीं होगा। मैं उसे उतना ज़्यादा प्यार करता हूँ ना, इतना ज़्यादा प्यार करता हूँ कि कभी भी मैं उसके बगैर नहीं रह सकता, कभी भी नहीं रह सकता। मैं उसके बिना कुछ सोच नहीं सकता, मैं उसके बिना कुछ समझ नहीं सकता, मैं उससे इतना ज़्यादा डीप प्यार करता हूँ कि मतलब उसकी कोई हद नहीं है, इतना ज़्यादा मैं प्यार करता हूँ उससे, बहुत प्यार करता हूँ। और आपके पार्टनर फील करते हुए दिखाई दे रहे हैं, आपके पार्टनर सोचते हुए दिखाई दे रहे हैं कि यस, आप जो है इतना ज़्यादा जो पॉजिटिव हो या इतना ज़्यादा जो अच्छे इंसान हो वो क्यों हो। आपके पार्टनर बातें कर रहे हैं कि आप अपने दोस्तों के साथ वक्त बिताते हो, आप अपने दोस्तों के साथ एंजॉय करते हो, बट उस समय भी आप इनके बारे में ही सोच रहे होते हो जैसे कि ये सोचते हैं। यहाँ पे क्लियरली ये पर्सन बातें कर रहे हैं कि आपकी अदाएँ कुछ अलग सी हैं, आप में वो बात है जो कि एक मैच्योर पर्सन में होनी चाहिए, ठीक है, वो मैच्योर पर्सन में होनी चाहिए। आपका प्यार, आपकी एनर्जी, आपकी फीलिंग्स है ना, वो वो मुझे दिखाई दे रही है। ऐसा दिख रहा है जैसे कि आप दोनों का प्यार इतना प्योर है कि आपके पार्टनर उस प्यार पे शर्त तक लगा सकते हैं, ठीक है। एक चीज़ और मुझे अभी याद आई <laughs> सो um, एक रिव्यू आया है, आप आप सबसे मैं शेयर कर रही हूँ उनका रिव्यू। ये देखिए आप यहाँ पे, आ, इन्होंने रेमेडी करवाई थी अपने पर्सन से शादी करने के लिए, इनकी शादी नहीं हो पा रही थी, आ, सो इसके वजह से काफ़ी परेशान चल रही थी और इन्होंने मुझसे कांटेक्ट किया और इनकी रेमेडी हुई। सो इनका स्लॉट नंबर फोर है, ठीक है, स्लॉट नंबर फोर में इनकी बुकिंग थी और स्लॉट नंबर फोर में बुकिंग होने के बाद इनका काम किया गया और काम हुआ इनका लगभग पंद्रह से बीस दिन इनके काम में लगे थे। और ये ये इनके अंदर ये था कि इनके अंदर पेशेंस था और काफ़ी अच्छा इन्होंने जैसे जैसे कहा गया वैसे वैसे इन्होंने किया है, ठीक है। तो इनका रिज़ल्ट इनको बहुत अच्छे तरीके से मिला, इनका पार्टनर इनको मिलने आ रहा है, अब शादी करने वाले हैं ये दोनों। तो बहुत ही अच्छा जो है इनको रिज़ल्ट मिला है। मैं इनके लिए बहुत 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 ज़्यादा खुश हूँ। नाम तो मैं नहीं बताऊँगी इनका आ, और ना ही इनकी पिक्चर मैं दिखाऊंगी आपको, लेकिन आप इनका रिकम जो रिव्यू है <laughs> वो देखो, बहुत ही प्यारा रिव्यू इन्होंने शेयर किया है मेरे साथ। Thank you so much आपका कि आपने मुझे बोला कि दी आप इसे शेयर कर सकती हैं, thank you so much. <laughs> तो चलिए रीडिंग पे फोकस करते हैं। आ, मुझे दिख रहा है कि आपके जो पार्टनर हैं ये बातें करते हुए दिखाई दे रहे हैं कि यस, आपके अंदर जो है, ठीक है, वो किसी और के अंदर नहीं है, क्योंकि आ, मुझे यहाँ पे दिख रहा है कि उम, मुझे यहाँ पे ये दिख रहा है कि आपके और आपके पार्टनर के बीच में काफ़ी कुछ चीज़ें जो है ना अटकी अटकी सी नज़र आ रही हैं। ये पर्सन बातें करते हुए दिखाई दे रहे हैं कि उसे लगता है कि मैं कंफ्यूजन में हूँ या मेरे पास और भी ऑप्शंस अवेलेबल हैं जिसको मैं यूज़ कर रहा हूँ या उसे यूज़ कर रहा हूँ, उसे ये लगता है। बट वो ये नहीं जानती है कि मैं उसे कितना ज़्यादा प्यार करता हूँ, मैं उसे कितना ज़्यादा प्रोटेक्टिव तरीके से देखता हूँ, मैं वो पॉजिटिव हूँ उसके लिए, मैं पॉजिटिव हूँ और मैं उसे जो है मैं फ्रीली तरीके से उसको छोड़ देना चाहता हूँ कि यार तुमको जो करना है तुम्हारी लाइफ में वो तुम करो, मैं तुम्हें रोक टोक नहीं करूँगा, ठीक है। जो जो भी चीज़ें होंगी वो हम देखेंगे, बट मैं रोक टोक नहीं करूँगा। और उसे यही लगता है कि वो मुझे रोकता नहीं है, टोकता नहीं है या रोकती नहीं है, टोकती नहीं है, तो वो किसी और के साथ इंगेज होगा या होगी। बट मैं किसी और के साथ इंगेज नहीं हूँ। मैं बहुत ज़्यादा प्योर तरीके से मैं उसके साथ आगे बढ़ना चाहता हूँ। मैं उसके साथ बहुत जल्दी से एक बैलेंस रिलेशनशिप चाहता हूँ, क्योंकि हम दोनों का जो रिलेशनशिप है ये बहुत पुराना रिलेशनशिप है। ये ऐसा वैसा तो रिलेशनशिप नहीं है, ये बहुत पुराना रिलेशनशिप है और इसीलिए मैं जो है उसके साथ इस रिलेशनशिप को शादी तक लेके जाना चाहता हूँ। मेरे पास आ, किसी चीज़ की अब कमी नहीं है, मैं अपनी लाइफ में काफ़ी स्टेबल हूँ, काफ़ी कुछ चीज़ें मैंने पा लिया है और जो चीज़ें मुझे चाहिए लाइफ को जीने के लिए वो सब चीज़ें हैं मेरे पास, ठीक है। और मैं चाहता हूँ कि उसका और मेरा कनेक्शन जल्द से जल्द अच्छा हो जाए, जल्द से जल्द हम दोनों एक दूसरे के साथ मिल जाएं, एक दूसरे से बातें करने लगे, एक दूसरे के साथ बहुत जल्दी आ, बहुत ही जल्दी एक प्योर कनेक्शन में आ जाएं, ताकि हम दोनों के बीच में जो है ये जो गैप है ये ख़त्म हो जाए। मैं चाहता हूँ कि हम दोनों एक दूसरे के इतने करीब आएँ, इतने करीब आएँ कि हमें कोई जुदा ही ना कर पाए। इतना ज़्यादा मैं उसे प्यार करता हूँ, इतना ज़्यादा मैं उसे कनेक्ट होना चाहता हूँ। मैं उसे बस यही चाहता हूँ कि मैं उसे वो खुशियाँ दूँ जो वो डिज़र्व करती है या करता है। देखो, मेहनत तो हर कोई करता है, है ना, मेहनत तो हर कोई करता है अपने रिश्ते में या अपने करियर में, हर एक कोई करता है, बट सक्सेस किसी किसी को मिलती है। और मैं चाहता हूँ कि उसे सक्सेस मिले, वो मेरे सक्सेस का एक आधा पार्ट है, उसके बिना मेरा सक्सेसफुल होना मुझे नहीं लगता कि होगा, ठीक है। उसने सपोर्ट किया, एज अ फ्रेंड सपोर्ट किया, एज अ पार्टनर सपोर्ट किया, और मैंने उसके सपोर्ट की वजह से इतना कुछ जो है मेरे पास आज जो भी है, प्रॉपर्टी है या जो भी है, बस उसकी वजह से है। मैं अपने आप के बलबूते पे नहीं कर पाया हूँ उतना ज़्यादा कुछ कि मैं मैं बता पाऊँ, ठीक है। मैं इतना ज़्यादा तकलीफ़ में, इतना ज़्यादा दर्द में कभी नहीं रहा, कभी भी नहीं रहा, और मैं उससे दूर नहीं रहना चाहता हूँ, ये मैं उसे बताना चाहता हूँ, लेकिन बोल नहीं पा रहा हूँ। कहीं ना कहीं वो हेडेक हो रहा है मुझे, कहीं ना कहीं वो एक होता ना जैसे कि आ, बोल करके भी कुछ ना बोल पाना, तो वो एनर्जी मुझे नज़र आ रही है। ऐसा दिख रहा है कि आपके पार्टनर नहीं बोल पा रहे हैं, इनके अंदर वो कमी है। बट ये पर्सन कह रहे हैं कि मुझे सही डायरेक्शन अगर दिखाया जाए तो मैं जल्द ही अपने दिल की हर बात उससे कहूँगा, क्योंकि मैं उसे ऑलरेडी अपने अपने दिल की रानी मान चुका हूँ, अपने दिल का राजकुमार मान चुका हूँ, ठीक है, या मान चुकी हूँ। <laughs> तो आ, मैं उसे जल्द ही ये सारी बातें कहने वाला हूँ या कहना चाहता हूँ, ठीक है। चलिए अब देख लेते हैं कि आपके जो पार्टनर हैं उनके लिए देख लेते हैं कि उनके दिल में आपके जो पार्टनर हैं उनके दोस्त ने इनको क्या कहा है, ठीक है। सो चलिए देखते हैं कार्ड्स की एनर्जी क्या है। गाइड करें एंजल्स, यूनिवर्स, एंसेस्टर्स, गाइड करें एंजल्स। एस ऑफ कप्स का कार्ड, एस ऑफ कप्स का card, the sun, okay, six of wands, queen of wands, okay, temperance, knight of swords and है मेरे पास यहाँ पे मैजिशियन, ठीक है। सो um, यहाँ पे ये साइन है, bottom of the deck sign तो आप लोग समझ ही गए होंगे, मैजिशियन का कार्ड आया, सारे साइन अवेलेबल है। Bottom of the deck eight of pentacles, ठीक है। आपके जो पर्सन है इनके दोस्त ने क्लियर बोल दिया है कि भाई तू अपने रिलेशनशिप पे मेहनत करना चाहता है तो तू कर, ठीक है। रिलेशनशिप पे मेहनत करना चाहता है तो तू कर, रिलेशनशिप पे मेहनत करना कोई बुरी बात नहीं है, कोई गलत नहीं है, ठीक है। तुझे करना है तू कर, और तू जो एक्सपेक्ट करता है भगवान करे कि तुझे वो हासिल हो। मेहनत तो खैर करनी ही पड़ेगी, कोई और चारा नहीं है। मेहनत नहीं करके और अपने रिलेशनशिप को सही करना, मुझे नहीं लगता कि कोई आ, हुआ होगा ऐसा। मैं बहुत ज़्यादा तकलीफ़ में देख रही हूँ आपके पार्टनर के दोस्त बताते हुए दिखाई दे रहे हैं कि देखो तकलीफ़ लेने से कुछ नहीं होता है, तुम्हें अपनी तकलीफ़ को ध्यान में रखना चाहिए, तुम्हें अपने आप को ध्यान में रखना चाहिए, तुम्हें आगे बढ़ना चाहिए। तुम प्यार करते हो उससे तो तुम अपना प्यार देना चाहते हो तो तुम प्यार दो, ठीक है। मैं ये नहीं कह रहा कि तुम अपना प्यार मत दो, प्यार देना है प्यार दो और देना चाहिए, ज़रूरी है, प्यार देना ज़रूरी है। और प्यार दो, भरपूर प्यार दो अपने पार्टनर को और उसके साथ जितना हो सके उतना कुछ तुम अपना बैलेंस करने की कोशिश करो। तुम बैलेंस बनाओगे ना सब कुछ हो जाएगा। बैलेंस बनाने की बात होती है, ठीक है, करने की बात होती है। तो तुम्हें बैलेंस बनाना होगा, तुम्हें बैलेंस बनाना चाहिए, तुम बैलेंस बना सकते हो, तुम्हें बैलेंस बनाना चाहिए। और मैं तो कहूँगा कि जल्द से जल्द बैलेंस बनाओ, तुम्हारा फ्यूचर उसके साथ ब्राइट हो सकता है। तुम उसके साथ जा कर के काफ़ी कुछ चीज़ें सीख सकते हो, काफ़ी कुछ चीज़ें संभाल सकते हो अपनी लाइफ में, जो बिगड़ी हुई चीज़ें हैं उनको तुम बहुत अच्छे तरीके से हैंडल कर सकते हो। मुझे नहीं लगता कि तुम ऐसी कोई आ, हरकत करोगे जिससे तुम दोनों का रिश्ता ख़राब होगा और तुम दोनों की एनर्जी वेस्ट जाएगी, है ना। तो तुम्हें जो करना है वो तुम्हें करना चाहिए, ठीक है। लाइफ को जीना है, लाइफ को जियो अच्छे तरीके से और बहुत बेहतरीन तरीके से जीने की चाहत रखते हो, एकदम से रखो। और मैं तुमसे यही कहूँगा या यही कहूँगी कि अपने ईगो को थोड़ा सा बैलेंस करो, थोड़ा सा मेंटेन करना ज़रूरी है। मेंटेन करके तब रिलेशनशिप में आगे बढ़ो, तुम्हारा ये ज़्यादा ज़रूरी है, ऐसे ज़्यादा ज़रूरी है, तब तुम इस रिलेशनशिप में सक्सेस हासिल कर पाओगे, वरना सक्सेस हासिल नहीं हो पाएगा, ठीक है। तो ये एनर्जी मुझे नज़र आ रही है आपके कार्ड्स में। सो, चलिए फिर करते हैं रीडिंग को ख़त्म, मिलते हैं फिर अगली रीडिंग में। तब तक हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और खुश रहिए। तब तक के लिए बाय बाय।